भाईया लगता है भावी के पेट में हाथ ही घोले हैं कैसे लपक लपक के लड्डू खा रही है अरे चुप रहे भे कहीं उसने सुन लिया तो इतने जूते मारेगी के सर पे एक बाल नहीं बचेगा अरे भाई साफ अरे चलो ना भाई साफ क्या है आगे ऐसे वैसे लाए हो या खाली जोला ही लाते आए हो कैसी बाते करती हो रानी भला मैं खाली जोला लटका है घर आने की हिम्मत कर सकता हूं भला भाभी खाली जोला लाएंगे तो मार नहीं खाएंगे क्या मेरा मतलब कभी-कभी ऐसा हो जाता ने कमाई नहीं हो तो पब्लिक कपाफिक मार के वास चुकर यार आज क्या खाने के जगे जूते खिलवाने कह राता है यह लो रानी पूरे 90-90 रुपे ले आया हो मैं मेरा मतलब है इतने सारे लड़ू आये कहां से पड़ोस में कोई मर गया है क्या हटो जी मैं मरे हुए मुर्दों के खैरात के लड़ू क्यों खाने लगी वो तो तुम लोगों ने आने में देर कर दी मुझे बहुत जोरों की भूख लगी थी मैंने ठोकरमल हलवाई की दुकान से थोड़े से लड़ू मंगवा लिये थोड़े से क्या मेरा मतलब यह है कि हम दोनों के लिए खाना तो बनाया होगा अच्छा तो मैं बनाऊंगी अरे मेरे भाग इतने फूट गये है क्या भी खाना पकाना भी मैं शुरू कर दूँ रसोई खुली पड़ी है सबजी काग कर चूला जला कर आता गून कर रोटी और भाजी बना लो जरह ज्यादा बनाना मुझे भी भूख लगी है हाँ वो तो ठीक है लेकिन एक आता लड़ू अगर नहीं मरे जा रहे हो बड़ी मुश्किल से मैंने दो किलो लड़ू मंगवाए है अभी तो मेरा ही पैट नहीं भरा मुझे लड़ू दो मुझे लड़ू दो हट अरे पेट है कि गोदान क्या का मैं मैं गोदाम हूँ गोदाम नी गोदान गोदान वो भावी क्या हुआ रास्ते में गोदान में खाना बढ़ रहा था तो मैंने भाई साब को बोला खा लेते हैं अच्छ होता वगर माने ने ने ओड़े भावी लड़ू में मख्यी अट फैक आधा मुझे देना भावी यह मख्यी वाला लड़ू मांग रहा है भावी चुक करना यार तेरी भावी की आखों में तो वैसे भी शिकड़ी भड़क रही है इससे पहले के वह हमें कबाब की तरह सेख डाले यहां से चल परते है चल-चल-चल-चल-चल मोहे पनघट पे नंदलाल लंबा सा घूंगट भी डालोगे न तो गाने में बहुत मज़ा आएगा ओए क्या बक्ता है रे तू सज कहता हूँ कान में बाली नाक में नथनी मांग में सिंदूर कमीश की जगह चोली धोती की जगह साड़ी पहलो तो आधे मर्ज से पूरी औरत बन जाओगे देख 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 तू बक्वास बंकर वरना सर फोड़ दूगे अले पिल पिलाते मातर तो फोड़ नहीं सकते मेरा सर क्या फोड़ोगे जबसे मा मरीय हमारी तकदीर ही फूड़ गये बाहर गाना गाते है घर में आकर खाना पकाते हैं बाहर हमको पब्लिक पैसे देती है और यह घर में आकर तुमारी पतनी से रोकी के लिए भीग मांगनी पड़ती है देख भोले देखूं क्या अरे तुमारे पास दिखाने को रखा ही क्या है हिल गये चलना यार बना शामत आजाएगी आया आया रानी रानी तुम बाहर जाकर खुली आवा में आराम से बैठो मैं तस मिनिट में गर्मा गर्म पूरियां तुमारे हुदूर में पेश करता हूँ बड़ा बेशरम भाई है मेरा पतनी का पती कहीं का क्या बक्ता है तु तुमने मुझसे कुछ कहा अरे नहीं नहीं रानी मैं तुम्हें कुछ कहने की मत कर सकता हूँ आ अच्छा मैंने सुबह तुम्हें जो कुछ कहा था वो याद है क्या कहा था तुम्हारा सर वो अपने जैसा सर है उसमें चीजी जितना भेजा नहीं है क्या आप कहा था फिल्कु सही कहा भावी आपने अगर इनको भेजा होता तो आज इस घर का नक्षा ही कुछ और हो अरे तू अपनी बगवाज बन करता या नहीं क्या कहा था तुमने मैंने कहा था बच्पन में जो तुम्हारा छोटा भाई मर गया था ना उसकी पतनी को लेकर आना है यह लो पैसे और उसे ले आओ लेकिन इतने थोड़े से पैसों में आना जाना कैसे होगा रानी क्यों नहीं होगा जाते वक्त तुम ट्रेन के उपर बैठके जाना उसे घर से स्टेशन तक टांगे में बिठा कर लाना फिर उसे भी ट्रेन के चट पर बिठा कर ले आना समझ रहे ना चलो जाओ ओह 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 एक और मुझीबत आ रही है वो भी अगर भावी की टक्कर की निकली ओहो तो तो तीन कीजिए के चार का खाना बनाना पड़ा अरे चुब भी कर जब भी सोचता है उल्टा सोचता है जा मेरे कपड़े निकास कौन से वो जो धोड़ी खाट से चुरा के लाए थे आहाँ वही यह पुफ वे शरम वे हया तेरी इतनी हम्मत के आज तु मेरे सामने कलाओकर सिगरेट पी रहे लो मैं क्या तुमसे डरता हूँ क्या अरे आज तो मैं सिगरेट पी रहा हूँ कल से मैं तुम्हारे सामने शिराप पीऊँगा घर में चमपा भाई को लाकर नाच कराऊँगा दुनिया भर की बदमाशिया करूँगा अरे तुम देखते तो जाओ क्या तु मेरे सामने बदमाशिया करेगा हाँ जुआ खेलूँगा गुंडा घर्दी करूँगा मैं किसी के बाप से डरता हूँ क्या तुबर तु मेरे सामने दुनिया की हर बुराई करेगा और मैं देखता रहूँगा मैं तुझे इस जाइते माना दोगा वाँ भाईया घर की चार दिवारी में बहुत जुल्म बनता है उसका सर्वनाश कर डालिये अपनी माशूम बेजुबान भावी अत्याचार की चक्की में सुबह शाम पिस रही है उसे बचा लो या उसे बचा लो वो बड़े घर की बच्ची है गरीबों के घर में उस पर जुल्म होगा तो गरीबी बदनाम हो जाएगी आज गरीबों की इजद तुम्हारे हाथ में है जै बजरंग बली बोलकर हमला कर दीजिए और गरीबी की इजद को दाग लगने से बचा लो बचा लो बचा लो अरे वाब भुले की इंड्रत फाउहरे मेऩ तुने मेरे हाथ की बेधारी तल्वार को धार लगा दी नहीं उस दिलिंती पत्टी से बंद्व मेरी आखे खोल दी वहाँ जाके खबरानाने उन भी आँ गरेंटी रास्ते में बजरंग बली का नारा लगाते चलो जै बजरंग बली जय बजरंग बली खबरदार जो तुम लोग मेरे बीच में बोले तो ये कमी नी दिन राथ यहां बैट कर हराम के रोटिया तोड़ती है और तवरती अपनी जीजा की बीमारी के लिए है आज तो मैं इसकी हट्डिया तोड़के ही रखूंगी जय बजरंग बली हट्डिया मैं तोड़ूगा तुमारे हाथों में इतना दम है के डंडा भी उठा सको अरे ये बर्सों से सोया हुआ हाथ आज जागा है अब देखना ये हाथ का डंडा किर्केट बैट की तरह कैसे काम करता है लव मुझे दो ये लो और आज इसकी ऐसे मर मत करो कि इसकी हड्डियों का पानी पानी हो जाए बिल्कुल पहले तो हड्डियों का पानी बनाऊंगा फिर उस पानी से नहाँगा फिर चमड़े का तॉलिया बनाके उससे अपना बरंग पहुचूंगा क्या भोले क्या बजरंग बली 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 क्या करो मुझे क्यों मुझे क्यों मुझे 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 पर जामरू की तरह काम करने वाली उस मासूम लड़की पर जिन बर घुल करेंगी और करेंगी जुल्फ, करेंगी जुल्फ वाँ ये दीदी के साथ ठीक नहीं कर रहे है अरे तुम किस मिठी की बनी हुई हो उस मिठाई squirrel वाले के पैसे चुकाते चुकाते हमारी रूट गए जोड़ा बहुत ब्याज तो वाचिअ करने दो गवावाः जाब ना दे ना ना दे ना तुस्तने रूझे तो मुझे बाराँ शाल के पत्रले लेने अब 12 साल में से सिर्फ 5 मिनिट के बदले लिए मैंने, 5 मिनिट के तीन साल तक तुझे इसी तरह लगातार माता रहूँगा तब कहीं जाके मेरे दिल के एक करोड चालों में से 10-12 चाले सुखेंगे अमपी अमपी मत मारो मुझे माफ कर दो, शमा कर दो मुझे माफ ही मुझे से नहीं उस मासूम लड़की से मांग, जा मुझे माफ कर दे, बेटी माफ कर दे अब मैं तुछ पर जुम कभी नहीं करूँगी कभी नहीं करूँगी नहीं नहीं दीदी, आप तो बड़ी है यह आप क्या कह रही है तो खाओ कसम, कि आज के बाद तुम्हारे इस सारे नखने अडग बन एक सीधी साधी घरे लू और अजबन के इस घर में रहोगी और साम जैसी लंबी जबान को अपने मुझे बिल में हमेशा के लिए कैद करके रखोगी मैं कसम खाते हूँ आज के बाद मैं सुधर जाओंगी जैसे आप कहेंगे वैसा करूँगी जीक है आ बोल बेटी तु क्या कहती है बड़े भाईया मुझे मेरे जीजा जी के पास ले चली उनकी तबियत बहुत खराब है मैं आपसे हाथ जोड़कर प्रातना करती हूँ बड़े घर पर बड़ी इज़त से छोड़के आउंगा क्या मैता है बोला बिल्कुल ठीक कह रहा है जाओ जाकर तयार हो जाओ और सुनो अपना चैरा थोड़ा साफ कर लो आसो के साथ नाग बहबहकर पूरा चैरा गिला कर लिया है और तुम खड़े-खड़े मूह क्या देख रही हो अब जाओ ठोकर मल हलवाई के पास और मेरे लिए दो फिलो लड़ू ले आओ जाओ जाओ यह क्या किया भाई साब आपने अरे फिर लड़ू खाने बेज़ दिया उसको हट आज से लड़ू हम खाएंगे